इंटरनेशनल वुमेन डे को सिर्फ इस तरीके से ना मनाया जाए कि मॉल्स में Discount चल रहा है, सैलून में Discount चल रहा है, तो विमेन सेफ़ तो नहीं है, क्योंकि अगर सेफ़ होती तो फिर इस तरीके के जो केसेस हैं वो होते नहीं।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, Khidrana ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਰਦ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇਸ਼ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਸਭ ਦੇ ਅ, ਸਭ ਕੰਮਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਮਰਦ ਹੀ ਅੱਗੇ ਆਉਣ, ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਅੱਗੇ ਆਉਣ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਔਰਤਾਂ ਕਿਸੇ ਗੱਲੋਂ ਮਰਦਾਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਨੇ, ਔਰਤਾਂ ਵੀ ਮਰਦਾਂ ਤੋਂ ਦੋ ਕਦਮ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਵੂਮਨ ਡੇ ਹੈ ਅੱਜ, ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਵਿਭਾਗ ਤੋਂ ਸੀਮਾ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਮੈਡਮ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਮਾਂ ਦੇਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ।
Thank you.
ਗੱਲਬਾਤ ਅਸੀਂ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਡਮ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆती है। मैडम, कैसे देखते हो इंडिया में औरतों की सुरक्षा, कैसी देखते हैं आप?
इंडिया में अगर हम बात करें विमेन की सेफ्टी को लेके तो विमेन इतना सेफ़ नहीं है, क्योंकि अभी बहुत सारे पिछले ऐसे मुद्दे चले हैं जिनमें विमेन को लेके काफ़ी विवाद रहा है।
हम्म,
अभी बहुत सारे ऐसे रेप केसेस भी आए हैं और ये रेप केसेस चलते ही रहे हैं।
हम्म।
तो विमेन सेफ़ तो नहीं है, क्योंकि अगर सेफ़ होती तो फिर इस तरीके के जो केसेस हैं वो होते नहीं। बट इन सब चीज़ों के लिए कदम उठाए जा सकते हैं, विमेन को सेफ़ किया जा सकता है। उसके लिए ये समाज में हमें खुद ही कुछ स्टेप उठाने चाहिए या फिर जो अ, कानून है उन्हें कुछ स्टेप लेने चाहिए कि वे वुमेन की सेफ्टी को लेके कुछ करें।
हर लड़की का सुप-, सपना होता है अभी वो भी समाज में आगे चले, समाज में आगे बढ़े, समा-, लड़कों के बराबर ही करे। कुछ लड़कियां हमारे गांवों में होती है जो हमारे लड़कों उनके पेरेंट्स को द्वारा आगे नहीं आने दिया जाता। आप कैसे देखती हैं, क्यों नहीं आने दिया जाता आगे उनको?
देखिए, इसमें अगर मैं बात करूँगी तो मैं एजुकेशन, शिक्षा के बारे में यहाँ पे बात करूँगी। बेसिकली जो विमेन है, I think उन्हें एजुकेशन पूरी तरीके से दी नहीं जाती है, तो जो शिक्षा है वो उन्हें एक कदम देती है कि वो समान, समाज में अपने आप को प्रेजेंट कर सके अच्छे तरीके से। तो कहीं ना कहीं जो शिक्षा है वो होनी ज़रूरी है। स्कूल लेवल तक अ, सभी को शिक्षा दी जाती है, विमेन को शिक्षा मिल जाती है, लेकिन अगर हम हायर एजुकेशन की बात करें तो वहाँ पे जो फीमेल्स हैं उनको हायर एजुकेशन नहीं दी जाती, तो उनको हायर एजुकेशन देनी चाहिए सो that कि वो अपने करियर के बारे में सोचें और समाज में अपना एक अच्छा, अ, अपने एक अच्छा ओहदा मतलब पा सकें।
इंटरनेशनल वुमेन डे है, औरतों को क्या कहना चाहेंगी, कैसे औरतें आगे बढ़ सकती हैं?
देखिए, आगे बढ़ने के लिए मैं ये तो नहीं कहूँगी कि मर्द प्रधान देश है। इंटरनेशनल वुमेन डे हम इसीलिए सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि जितना ओहदा हम कहेंगे कि मर्दों का रहा है उतना ही मतलब फीमेल्स का भी रहा है और कहीं ना कहीं वो दिखा नहीं है, लेकिन अब धीरे-धीरे बहुत इम्प्रूवमेंट हो रही है, विमेन सामने आ रही है। आप किसी भी क्षेत्र में आप देखिए, चाहे वो स्पोर्ट्स है या पॉलिटिक्स है या फिर बिजनेस है, बैंकर्स है, हर फील्ड में आपको फीमेल आगे दिखाई देंगे। इवन एजुकेशन फील्ड में भी वुमेन बहुत अच्छा एक्सेल कर रही हैं। कहीं ना कहीं जो खेल है वो, जो स्पोर्ट्स है वो कहीं ना कहीं वुमेंस को एक एक तरह का एक्सपोज़र देता है कि वो समाज में अपने आप को आगे रख सके। तो मेरे ख्याल से जो शिक्षा है और एक हमारा जो खेल है वो कहीं ना कहीं वुमेन को समाज में आके ले आगे लेके आता है, उन्हें आगे बढ़ने के लिए एक अवसर प्रदान करता है। और इसके साथ एक सोच भी हम कहेंगे कि जो बहुत हद तक जो है वो बदल सकता है विमेन का एक अच्छा मतलब जो रूप है मतलब विमेन एक अच्छे तरीके से आगे समाज में आगे आ सकती है।
आपको कितना स्ट्रगल करना पड़ा फी- इस फील्ड में, टीचिंग लाइन में आने में?
स्ट्रगल तो चलिए रहा ही है, बट ऐसा है कि मतलब मेरे अपनी खुद की अपनी ड्रीम्स थे और ख़ुद की अपनी इच्छाएँ थी कि मुझे आगे स्पोर्ट्स में जाना है, मुझे as a physical education teacher मुझे आगे बढ़ना है। तो कहीं ना कहीं एक अंदर से एक खुद के लिए एक दृढ़ था कि इस फील्ड में मुझे आगे बढ़ना है तो वो रहा है, लेकिन इसके साथ मेरी फैमिली का, मेरे पेरेंट्स का बहुत ही सपोर्ट रहा है, जिन्होंने मुझे बहुत ही हेल्प किया है हर कदम पे, उन्होंने मुझे हर तरीके से सपोर्ट किया आगे बढ़ने के लिए। और मेरे जो टीचर्स हैं, जो जो मेरे गुरु रहे हैं, जिन्होंने मुझे इस फील्ड में आगे बढ़ने के लिए बहुत प्रोत्साहन किया है, तो उनकी तरफ से भी एक बहुत अच्छा मतलब बहुत ही अच्छा सपोर्ट रहा है और मैं आज इस तरीके से यहाँ पे हूँ।
आप फिजिकल विभाग से हैं, आप टीच करती हैं लड़कियों को और लड़कों को भी, कितना का डिफरेंट देखा जाता है, लड़कियां कितना भाग लेती है खेलों में?
देखिए मैं पिछले छः साढ़े छः साल से मैं यहाँ मुक्तसर में पढ़ा रही हूँ और जितना मतलब मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन रहा है वो यही रहा है कि जो लड़के हैं वो बढ़ जाते हैं, आगे खेल लेते हैं, हर तरीके से उन्हें एक्सपोज़र मिल रहा है फैमिली में भी। I think यहाँ पे थोड़ा सा है कि लड़कों को थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट दिया जाता है, थोड़ा सा लड़कियाँ जो है थोड़ा सा पीछे ही रहती है, लेकिन कहीं कई लड़कियाँ ऐसी भी हैं जो आगे बढ़ रही हैं, जिन्हें फैमिली की तरफ से काफ़ी सपोर्ट मिलता है, उनको हम बहुत हेल्प भी करते हैं कि वो आगे बढ़े। और इसीलिए मैं ये भी मतलब ऐड करूँगी साथ में कि जो पंजाब यूनिवर्सिटी का रूरल सेंटर है, बेसिकली वो इस रूरल इलाके में इसीलिए है ताकि हर तरीके से मतलब बच्चे को मतलब हर तरीके से जो बच्चे हैं जो फाइनेंशियली पुअर हैं उनको पढ़ने का मौका मिले और साथ के साथ जो फीमेल्स हैं उन्हें भी एक तरीके से ये अपॉर्चुनिटी है कि वो आगे हायर एजुकेशन ले सकती हैं।
लड़कियों को काफ़ी दिक्कतें आती हैं, समाज में जाती हैं, उनको काफ़ी बलात्कार जैसी घिनौनी घटनाएं होती हैं। हमारा समाज ऐसा क्यों करता है, क्या कमी क्या है हमारे समाज में?
देखिए, ये सिर्फ समाज की सोच में है। अ, लड़की एक जो एक फ़ीमेल है वो एक बेटी है, एक पत्नी है, ठीक है, वो मतलब उसके कई तरीके के रूप हैं। तो हमें I think हमें उन्हें समझना चाहिए, रिस्पेक्ट करना चाहिए। हमारे अपने घर में खुद हमारी खुद महिलाएं, हमारी माँ है, हमारी सिस्टर, और कई तरीके से उनके कई रूप हैं, तो हमें उन चीज़ों को समझना चाहिए। तो ये तो मैं कहूँगी कि ये कुछ बेसिक प्राइमरी शिक्षा या प्राथमिक शिक्षा हम कह सकते हैं कि जो कि हमें, हमारे बच्चों को हमें हमें घर में ही दे देनी चाहिए। स्कूल कॉलेजेस में तो हम उन्हें एक शेप और एक आकार में लेके आते हैं, लेकिन ये कुछ चीज़ें हैं जो पेरेंट्स को बच्चों में डाल देनी चाहिए कि उन्हें किस तरीके से एक दूसरे के प्रति किस तरीके से बिहेव करना चाहिए, किस तरीके से एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए। तो आई थिंक ये घर से ही स्टार्ट हो जाता है।
खेलों में लड़कियां कितना आगे बढ़ सकती हैं?
खेलों में लड़कियां बहुत आगे बढ़ सकती हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे ऐसे बहुत सारे स्पोर्ट्स में कई तरह मतलब बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल सेट हुए हैं जिनमें लड़कियां खेलों में बहुत आगे जा रही हैं और आगे रही हैं। जैसे साइना नेहवाल है, मैरी कॉम है, ये भी फीमेल हैं, ठीक है, और हिमा दास है। ये कई तरह के ऐसे स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज़ हैं जो स्पोर्ट्स में आगे आई हैं, जिनकी वजह से जिनकी वजह से आप देख सकते हैं कि मतलब हमारा जो फीमेल जो हमारी कैटेगरी है जो स्पोर्ट्स में, वो भी कोशिश कर रही हैं और वो आगे बढ़ रही हैं। तो ये उनके लिए एक अच्छे मतलब रोल मॉडल बन सकते हैं कि वो खेलों में आगे बढ़ें।
इंटरनेशनल वुमेन डे है आज, औरतों को क्या कहना चाहेंगे आप?
मेरा औरतों को यही मैसेज रहेगा, इवन मेरा मैसेज जो है वो सोसाइटी के लिए यही रहेगा कि आप खेलों में बढ़ चढ़ कर भाग दीजिए और आप अपने ड्रीम्स को पूरा कीजिए। उसके लिए आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आपके अंदर वो दृढ़ होना चाहिए कि आप अपने ड्रीम्स को पूरा कर सकें। तो आप मेहनत कीजिए, आगे बढ़िए और अपने राइट्स के लिए बात कीजिए।
औरतों को और लड़कियों को जो समाज में मुश्किलें आती हैं, समाज में विचरने में उनकी मुश्किलें खड़ी हो जाती है, काफ़ी तरह की प्रॉब्लम्स आती है उनको, बसों में छेड़छाड़ की घटनाएं और समाज में ऐसे कुछ लोग होते हैं जो उन्हें अच्छा नहीं समझते, उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, कई तरीके के लोग हैं और मैंने आपको पहले भी बताया कि ये तो हमारी सोच में ही है। तो थोड़ा बहुत कानून के बारे में बात करें या फिर थोड़ा कानून को भी मतलब स्टेप लेना चाहिए और थोड़ा हम लोगों को भी स्टेप उठाने चाहिए। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये तो एक सोच है, तो अपनी सोच को बदलना पड़ेगा और जो फीमेल्स हैं उन्हें थोड़ा आगे बढ़ना पड़ेगा, अपने राइट्स के लिए लड़ना भी पड़ेगा।
सोच बदलो देश बदलो, यही कह सकते हैं।
बिल्कुल यही कह सकते हैं और ऐसा होना चाहिए।
क्या कहना चाहेंगे लास्ट में, ਸਮਾਂ बहुत कम है।
मैं यही कहना चाहूँगी कि इंटरनेशनल वुमेन डे को सिर्फ इस तरीके से ना मनाया जाए कि मॉल्स में Discount चल रहा है, सैलून में Discount चल रहा है, बल्कि मैं ये कहूँगी कि जो इंटरनेशनल वुमेन डे है वो हर दिन है। अगर आप उसे सही तरीके से आप उस स्टेटस को वुमेन को अगर आप समझ रहे हैं और उसे उतना ही आप हर तरीके से आ, आ, समझ पा रहे हैं, समाज के सामने रख पा रहे हैं, आदर कर पा रहे हैं, आप रिस्पेक्ट दे पा रहे हैं, तो हर दिन जो है वो इंटरनेशनल वुमेन डे है।
ਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ.
Thank you.
ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਿਭਾਗ ਤੋਂ ਸੀਮਾ ਅਤੇ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਲੜਕੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਗੱਲੋਂ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਹਰ ਕਦਮ 'ਤੇ ਲੜਕਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਦੋ ਕਦਮ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਲੜਕੀਆਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਲੜਕੀਆਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਵਧਦੀਆਂ ਰਹਿਣ। ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਸ਼ਰਮਾ, Khidrana ਨਿਊਜ਼, ਸ੍ਰੀ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ।